अब हम प्रस्ण लेते हैं exercise 1.2 का question number 1 यह आपके textbook का सवाल है प्रस्ण है एक बार मैं रीट कर देता हूं सिद्ध कीजे की f of x equal to 1 by x द्वारा परिभासित फलन f such that r star tends to r star अब यहाँ पर star के आगे समझाये गया है एक एकी तथा आच्छादक है जहां r star सभी रिनेत्तर वास्तिक संख्याओं का समुच्चा है यदि प्रांत r star को n से बदल दिया जाए जबकि सह प्रांत पुरुवत r star ही रहे तो भी क्या यह परिणाम सत्य होगा बच्चों ये प्रश्न दो भाग में बटा हुआ है यानि दो बात पूछ रहे आप से पहला भाग यहां तक कि ये फलन इसमें परिभासित है वह एक एकी तथा अच्छादक के सिद्ध करना है और दूसरी बात कि प्रांत को यानि r star को n से बदल दिया जाए यानि प्रांत को अब क्या कर दिया जाए r star से प्राक्री संख्याओं को समुच्य बना दिया जाए और साफ प्रांथ को पूरुवत ही रखा जाया अर्थाथ आर इस्टार ही रखा जाया तो क्या यह परिणाम सत्य होगा पूछ रहे हैं, दो बात पूछ रहे हैं तो चलिए यहाँ पर हमको क्या दिया है यह फलन है f of x is equal to 1 by x यहाँ पर x क्या है प्रांथ, प्रांथ क्या है आरिश्टार और आरिश्टार क्या है क्या लिखे है सभी रिनक्तर वास्तिक संख्याओं को समच्य है यहां पर लिए दो हूं है आर इस्टार जो है मैं सभी रिनक्तर वास्तिक संख्याओं का समुच्य है क्या मतलब रिनात्तर वास्तिक संख्याओं को समुच्छे एक मतलब रिनात्मक को छोड़कर बाकी सभी वास्तिक संख्याओं को समुच्छे ठीक है अब हम सबसे पहले परिक्षन करते हैं F के एक एकी के लिए इसका परिक्षन करते हैं तो हम लेते हैं, प्रांथ का कोई दूआ हो लेते हैं, माना X1 and X2 belongs to R star अर्थात प्रांथ की ये दूआ होया, तब F of X1 is equal to F of X2 माल लेते हैं, और इसके लिए X1 और X2 के बारे में क्या विसाशता आती ही देखते हैं, तो F of X1 is equal to F of X2, अब F of X1 कहाँ से निकालोगे, F of X से निकालोगे, तो F of X is equal to 1 by X, तो क्या हो जाएगा बच्चों ये, 1 by X1 और F of X2 क्या हो जाएगा यहाँ से, 1 by X2, तो there implies 1 by X1 is equal to 1 by X2, यदि ये बराबर इनकी ब्यूतकरम भी बराबर होंगे, पलट दीजिए इसको, अर्थाथ X1 बराबर X2, क्या मिल रहा है, क्या इस परस्ट हो रहा है, किसका परिभास से इस परस्ट हो रहा है, F of X1 is equal to F of X2, there implies X1 is equal to X2, ये एक आएकी होने का सर्थ है, आत्र F such that R star tends to R star एक आएकी है, तो ये एक आएकी है सिद्धोगे, अब हम दूसरा देखेंगे, आच्छादक, F के आच्छादक के लिए, इसमें हम सापरांद के अव्यों लेते हैं, माना X2X अव्यों, Y belongs to R star और सापरांथ, ये लेते हैं, और इस प्रकार लेते हैं, कि F of X is equal to Y, इस्टेप आपको पहले बताया ज़ए चुका है, आच्छादक सिद्ध करने के लिए हमें 4 स्टेप लेने होते हैं, तो पहले हम सापरांथ के X1 चावयों लिया, फिर A फाप X equal to Y लिया, अब A फाप X कमान रखेंगे, A फाप X क्या है, 1 by X है, तो 1 by X is equal to Y, अगला काम क्या होता है, X कमान Y के पदों में निकालना, तो X is equal to क्या हो जाएगा, 1 by Y हो जाएगा, अब हम यहाँ पर परिक्षण करना है, तो इसको परिक्षण करने के दो तरीके हैं, मैंने कहा, दो तरीका बताया था, या तो सीधा सीधा यहाँ पर लिखो, कि क्या इसके संगत Y के, Y मतलब, सभी, रिनत्तर वास्तिक संख्याओं के लिए, प्रांथ में कोई कोई आउया, मौझूद है, यह देखने हैं, या फिर हम एक और तरीका बताया था, therefore, जब X is equal to 1 by Y, therefore, F of X is equal to F of 1 by Y, अब, इसको कहां से निकालेंगे, तो हमारा फरन कैसे परिभासी था है, F of X is equal to 1 by X, तो इसको आप पढ़िए, F of this is equal to 1 by this, तो यह निकालना है, तो यहां से निकालेंगे, क्या है, 1 by this, F of this is equal to 1 by this, याने 1 upon 1 by 1, 1 by Y, 1 upon 1 by Y, तो इसको क्या लिखा जा सकता है इसको, 1 upon 1 by Y, है ना, भाको गुनाम बदल दो, यह Y by 1 हो जाएगा, तो 1 into Y by 1, Y, अब यहां से क्या इसपर्ष्ट हो रहा है, यहां से इसपर्ष्ट हो रहा है, therefore, प्रतेक, Y belongs to, R star, अर्थाज़ा प्रांत, के लिए, देर इक्जीट, यह संकेत बच्चो, देर इक्जीट, अस्तित्व है, 1 by Y, belongs to, R star, यहने प्रांत, 1 by Y, क्या है, प्रांत ही है, तो सहप्रांत, यहने प्रतेक सहप्रांत, के संगत, प्रांत मौजुद है, प्रांत का अस्तित्व है, ठीक है, कैसा अस्तित्व है, अस्तित्व है, कि, F of X is equal to Y, और यह किसका सर्थ है, आच्छादक होने का, therefore, F आच्छादक है, क्या पता चल रहा है, कि अत्व, दिया गया फ़लन, एक एक एकी तथा आच्छादक, दोनों है, अत्व, एक एक एकी, तथा, आच्छादक, दोनों है, तो बच्चों, यहाँ पर आपको समझने की जरुरत है, आच्छादक में, आच्छादक में बताना जरूरी होता है, कि साप प्रांद के प्रतिक आवयो, प्रांद के किसी और किसी आवयो का प्रतिवीम है, और यही इस पस्ट हो रहा है, यहाँ पर, यदि आप यहाँ पर कोई भी वास्टिक संख्या लेते हैं, प्रांद का कोई भी एक आवयो लेते हैं, कोई भी वास्टिक संख्या लेते हैं, तो क्या वहाँ, यहाँ एक स्कमान वास्टिक संख्या होगा कि नहीं होगा, जैसे माली जी आप यहां 2 लेते हैं यह 1 by 2 और 1 by 2 वास्तिक संख्या है की नहीं है इसका पतला प्रांथ में मौजूद है तो इस प्रकार से हमको सिद्ध कर सकते हैं अब बच्चों इसका दूसरा भाग है दूसरा भाग देखते हैं हम लोग अब इसका दूसरा भाग क्या कहता है यदि प्रांथ आर स्टार को एन से बदल दिया जाये इसका प्रांथ यह है इसको बदलना है किस से प्राक्री संख्या तो यहां पर एप कैसा परिभासित हो रहे है एन टेंस टू कहता है जबकी सहप्रांद पूरुवत यह ऐसे ही रहे आधिस्टार प्रांद को बदल दिया गया है तब हमको दिखाना है कि क्या यह परिणाम सत्य होगा याने फलन एक एकी तथा आच्छादक होगा यह सिद्ध करना है तो यहाँ पर आपको जानना है क्या कि यहाँ पर इस फलन पे x belongs to natural number है तीक है अब हम पहली बात को सिद्ध करके देखते हैं f एक एकी के लिए इसका परिक्षन करते हैं प्रांद की दो अवयो लेते हैं माना x1 and x2 belongs to प्रांद याने प्रांद क्या है इसका natural number है ठीक है तब f of x1 is equal to f of x2 के लिए f of x1 क्या हो जाएगा 1 by x1 और f of x2 क्या हो जाएगा 1 by x2 जब 1 by x1 बराबर 1 by x2 तो therefore x1 बराबर x2 ठीक है क्या इस पर्ष्ट हो रहा है कि f of x1 is equal to f of x2 के लिए there implies x1 is equal to x2 मिल रहा है अतर f एक एक एकी है अब इसका दूसरा भाग देखते हैं f के आच्छादक के लिए इसमें हम साप रांद क्या हो लेते हैं माना y belongs to साप रांद याने r star याने हम x1 चाओ ले रहे हैं और इस प्रकार ले रहे हैं f of x is equal to y अब f of x क्या है f of x 1 by x तो 1 by x is equal to y अब एक सकमान y के पदों में तो आप क्या लिख सकते हैं इसको x equal to 1 by y अब यहाँ पर आपको समझाना है कि y belongs to अब प्रतिक y belongs to y क्या है साप रांद क्या होया है y belongs to r star याने साप्रांद इसके लिए their exit 1 by y यदि y कोई वाश्रीक संख्या है तो क्या 1 by y natural number होगा x क्या होना चाहिए x क्या होना चाहिए natural number तो क्या 1 by y x जो है 1 by y ही तो है तो क्या 1 by y natural number होगा does not belongs to n याने प्रांद आप कोई भी रख करके देख लिजे यदि हम यहां पर क्या लिए ते y is equal to 2 which belongs to तब x अक्मान क्या हो जाएगा 1 by 2 which does not belongs to n इसपस्ट है क्या इसपस्ट है कि अ साफ प्रांथ के कुछ ऐसे ऑयव हैं यहां से सर्फ स्थ हो रहा है से प्राथ के किसी भी ऑयव का प्रत्वीम नहीं rif यह साफ प्रांथ में कुछ ऑयव हैं के आप देख सकते हैं जैसे आप प्रांथ कि कुछ हो यह ले लो, मालो हम लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, ऐसे हम ले सकते हैं, तो फलन का परास कैसा मिलते जाएगा, किसे किसे सम्मन्दित होगा, one by one, याने one, फिर दूसरा two रखो, एक से बराबर two रखो, तो यह क्या हो जाएगा, one by two, याने y कमान, परास मतलब y कमान, x के संगत y कमान, one by three, one by four, one by five, इस प्रकार सी मिल रहे हैं, ठीक है, जबकि फलन का सापरांद क्या है, और star, याने, सभी रिणत्तर वास्तिक संख्यांक समुच्या है, और यह जो है, परास जो है, इसका उप्समुच्या है, ठीक है, इसका मतलब, f जो है, therefore f आच्छादक नहीं है, इसको हम दो तरीके से समझ सकते बच्चों, यहां से इस पर्ष्ट होगे, इस लाइन से इस पर्ष्ट होगे, और रेज फिर हम ऐसा कुछ दिखा करके भी कर सकते हैं, परास ऐसा आ रहा है, याने, सभी रिणत्तर वास्तिक संख्या नहीं आ रहा है, छूट रहा है, बहुत कुछ छूट रहा है, याने, परास इस नाट इक्वल टू सहपरांथ, दिख रहे हैं, परास सहपरांथ के बराबर नहीं है, तो आच्छादक नहीं है, तो इस प्रकार दूसरी जो इस सितिति हैं, उसमें परिणाम जो है बदल गया, पहल नाम सत्य नहीं है, यह कहकी तो है, किन्तु आच्छादक नहीं है, तो इस प्रकार से हम इसको दिखा सकते हैं, नोट करेंगे बच्चों